देखो दोस्तो इस वीडियो के अंदर हम कुछ ऐसे प्लेयर के बारे में डिसकस करेंगे जिनका सेलेक्षन कम रहेगा लेकिन वो प्लेयर आपके लिए ग्रेंड लीग के अंदर काफी डिफरेंस क्रियेट कर सकते हैं तो आप वीडियो को पूरा याद से देख लीजेगा दोस्तो आज हम बात करेंगे इंडिया वर्सिस सिलंका के बीच होने वाले तीसरे T20 मैच के बारे में जो की खेला जाएगा सोराष्टर क्रिकेट असोशेशन स्टेडियम राज़कोर्ट के ग्राउंड के उपर 7 जनवरी को शाम को 7 बजी मैच स्टार्ट होगा इंडियन टा प्लिग्राम चैनल को जोई नहीं किया है तो जोईन कर लीजिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बोक्स में लिंक मिलेगा आप लिंक पे क्लिक करके जोईन कर सकते हूँ और वहीं दोस्तो अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज यार इस वीडियो को लाइक याद से कर दीजिएगा तो दोस्तो वीडियो के स्टार्टिंग करते हैं सबसे पहले हम बात कर लेते हैं वेन्यू स्टेट्स के बारे में यह को दोस्तो आपको बता दूँ कि यह वाला मैच खला जाएगा शोराष्टर क्रिकेट बैटिंग सेकंड यह इन 4 मैंचों के अंदर स्कोर एक सो प्लस स्कोर दो बार बने यहने दोस्तों दो बार यहां पे पिछे ने एवरेज बिएवियर शो की है और दो बार पिछे ने यहां पे बैटिंग प्रेंडली बिएवियर शो की है अब दोस्तों गर हम बात करें इस ग्राउंड पर खेलें के लाश्ट के दो मैचेज गी तो ए अगर दोस्तों मैच में इंडिया की तरब से इशान किशन ने 27 रन मिनाये थे हार्दिक पांट्या ने 46 रन अकसर पतेल 8 रन एक विकेट यूजी चैल को दो विकेट मिले थे और हरसल पतेल को एक विकेट मिला था इससे पहले दोस्तों इस ग्राउंड की उपर 2019 के अंदर पहले बैटिंग की 153 मिना इच्छ है विकेट पे और इंडिया ने 154 मिना के 8 विकेट चुम मैच जीत लिया था अगर दोस्तों से मैच में हम फास्ट वरसी स्पिन की बात करें तो पहली इनिंग में फास्ट बोलों को 2 विकेट और स्पिनर को 3 विकेट और दूसरी पहले मैच को देखो तो पहले मैच को देखो तो पांच विकेट और दोनों मैचों के अंदर यूजी चेहल ने दो दो विकेट चटकाए थे तो यह प्ले आपके लिए डिफेरेंशिल रह सकता है पाकी दोस्तो आपको रहा दो काफियत तक आपको एक बैलेंस पिस देखने को मिलेगी वहीं दोस्तो हार्दिक पंडे का डिकोर्ड भी इस ग्राउंड के उपर काफियत चाह है रास्ट के दो मैचों में एवरेस परफूमेंस राइस प्लेयर का यह प्लेयर इस मैच में पाकी दोस्तो बैलेंस पिस देखने को मिलेगी बैट्समेन को हो सकता है बोलर को भी फिवर हो सकता है अगर दोस्तो पिच की रिकोर्ड और वेन्यू स्टेट्स को माँ आपके लिए समराइज करूं तो यहां पर दोस्तो टोटल च्यार T20 इंटरनेशनल मैच खेलेगे हैं जिन में से तीन टीम इंडिया ने जीते हैं अब दोस्तो यहां पर आपको एक बैलेंस पिस देखने को मिल सकती है वहीं दोस्तो यूजविंदर चैल और अक्सर प्टेल का रिकोर्ड इस ग्राउंड के ऊपर ठीक ठाक है यानि दोस्तो सिललंका की तरब से वेनेंदु असर चमिका कानरतने और कुसल मेंडिस यह साथ-8 प्लेयर है जिनके उपर मैक्सिमम जनता अपना फोकस रखेगी क्योंकि दीसेंट रिकोर्ड के बैसिस पे इन प्लेयरों का परफोमेस अच्छ है लेकिन इस ग्राउंड के ऊपर कुछ प्लेयर आपके लिए ग्रेंड लीक के अ याच से जोइन कर लिजेगा दोस्त एक बार फिर से रिक्वेस्ट है कि प्लीज यार इस वीडियो को लाइक याच से कर दीजेगा तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम बात कर लेते कि आप कैसे जीत सकते हो एक रूपए में ब्रेंड न्यू आइफोन तो अगर आप फर्स्ट रेंग लाते हो तो आपको मिलेगा ब्रेंड न्यू आइफोन एज फर्स प्राइज वहीं दोस्तों माई 11 सरकल एप पे आप इंडिया और साथ अफरिका वाले मैज के अंदर मेगा लीक के अंदर अगर फर्स्ट रेंग लाते हो तो आपको मिलेगी ब् करते हो और first deposit करते हो तो आपको मिलेगा 20% extra cash जल्दी कीजिए वीडियो के description box में लिंक दिया है लिंक पे क्लिक कीजिए माई 11 सा क्लैब डाउनलोड कीजिए और खेलना start कीजिए तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं प्रोबल प्लेइंग 11 ओफ इंडिया विद बैटिंग ओडर देखो दोस्तों प्रेडिक्टिड प्लेइंग 11 है अगर प्लेइंग 11 में किसी एक या दो प्लेइर का चेंज होता है तो वो चीज में आपको बाद में टेलिग्राम पे अब्डेट कर दूँगा इंडिया की तरफ से आपको ओपनिंग करते हैं इशान किशन और शुबमन दो मेचो में फलोब चल दें तो हम प की बात करें तो हो सकता है यहां पर सिवम मावी की जगह हरसल पटेल को एक बार फिर से मोगा दे दिया जाए हाई चांस आपको यही प्लेंग 11 देखने को मिलेगी अगर इस प्लेंग 11 में किसी एक या दो प्लेयर का चेंज होता है या बैटिंग ओडर का भी कोई चेंज होता तो वो चीज में आपको बाद में टेलिग्राम पे अपडेट कर दूँगा अब सेफ ओप्शन के गरम बात करें तो इसान किशन सेफ है मैक्सिमम लोग सेलेक करेंगी सूर्य कुमार यादव सेफ है हार्दिक पंडय सेफ है अक्सर पटेल सेफ है उमरान मलिक सेफ है अर्ष विकेट चटकाई हुए इस ग्राउंड के उपर इस प्लेर के उपर थोड़े कम बंदे भी ध्यान देगी उसके बाद दोस्तों अगर यहां पर स्टार्टिंग में पारपले में मूवमेंट हो या फिर दोस्तों आपको लगे कि यहां पर सिरलंका के जो पारपले के बोलर है कासून रंजीता दिल्चान मदुसना का यह लाहरू कुमारा अच्छा परफॉमेंस दे सकते हैं तो उस केस के अंदर अगर आपको लगे कि इंड यही पारपले में बोलिंग करने आ सकता है अगर आप इनको अपने टीम में ले रहे हो और आपको लग रहा है कि यह पारपले में विकेट निकालेंगे यानि इशान किशन शुममन गिली और यादो में से कोई एक या दो प्लेयर फ्लोप होगा तो आप इनको ड्रोप करके फिर रहुल त्रिपार्थी जैसे प्लेयर दिपक खुड़ा जैसे प्लेयर के साथ जा सकते हो बाकी दोस्तों एक चीज़ उर्पता दूँ कि लास्ट मैच के अंदर अर्षदीप सिंग थोड़े फ्लोप रहते तो इस मैच में ग्रेंड लीक के अंदर अस्दीप सिंग याद से जोइन कर सकते हो अब दोस्तों बात कर लेते हैं प्रोबल प्लेइंग 11 ओफ सिरलंका विद बैटिंग ओडर एको दोस्तों सिरलंका की दरब से आपको ओपनिंग करते हो दिख सकते हैं पाथूम निशांका और कुसल मेंडिस और लास्ट मैच में तीन नमबरे कर दूंगा क्या चेंज होगा अगर फाइनल प्लेइंग 11 आने के बाद कोई चेंज होगा तो उसके बाद मिद लोटरी कमांग सीबात सकते हैं चरित असलांका भानूका राजबक्छा दासून सनाका और विन्दू असरंगा और विन्दू असरंगा चमिका कौन अन्या उसके बाद दोस्तों लाश्ट मैच के अंदर एक और की बोलिंग दासून सनाका ने भी की थी और उसके बाद दोस्तों यहां पे कभी कभार दरेंजे डी सिल्वा भी बोलिंग करने आ जाते हैं अगर स्पिन को थोड़ा बहुत मदद मिलता है पिछे तो अब दोस्तों सेफ ओप्सन के अगरें सिल्लंका की तरब से कुसल मेंडी सेफ दिख रहे हैं उसके बाद दोस्तों चरीत असलांका सेफ दिख रहे हैं लाक्ष मेंची परफॉमेस था दासून सनाका सेफ है विनिंदू असरंगा सेफ है दिलसान मदू सनाका भी सेफ है और समी इंजे डी सिलवा Grand League के एक differential player रह सकता है कम बंदे ध्यान देंगे और Grand League के अंदर सबसे बड़ा differential player रह सकता है मैस थिक्षाना लगातार दोनों मेचयों के अंदर कोई खास performance नहीं दे पाए हैं लेकिन इस ground के उपर कर spin को थोड़ी बहुत मदद मिलती है तो यह player आपके लिए अच्छे विकेट निकाल के दे सकता है और इस player के उपर तो बहुत ही कब मंदे ध्यान देगे उसके बाद दोस्ते खास बात और बता दूँ अब मान लीजिए इंडिया के आप सारे बोलर लेके चल रहे हो जैसे अर्षदिप सिंग, उम्रान, मलिक, शिवम, मावी, यूज चैल, अक्सर, पटेल और हर्दिक बंडिया ये जो 5-6 बोलर है इनमें चाप किनी 5 बोलर को लेके चल लिए हो ये मान के चल लिए हो कि इंडिया के बोलर कम्प्लिट्ली डॉमिनेट करेंगे ग्रेंड लीग के पस्पेक्टिव चेकर आप टीम बना रहे हो और ये मान के चल लंका के टीम एक चैंGE कर सकती है, लाहिरु कुमारा को मोखा दे जा सकता है बौलिंग सेक्टन में, हो सकता है ये प्लेयर खेलेगा ये प्लेयर ओर डैथ वर में बोलिंग करने आ सकता है बाकि दोस्तो हाई चांस आपको यह प्लेंग लेंग देखने को मिलेगी अगर कोई नया प्लेयर खेलता है अगर कोई प्लेंग लेंग में चेंज होता है तो वह मैं आपको टेलिग्राम पर बता दूँगा एक रिक्वेस्ट फिर से अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइ ऑपनेग करते हैं पहले मैच में 37, दूसरे मैच में 2 रण, उसके बद मारे पास सिलंका की तरफ से कूसल मेंडिस ओपनिंग करते हैं पहले मैच में 28, दूसरे मैच में 42 और सधीरा समर्विक्रमा को अभी तक तो मोह का मिला नहीं है खेलने का अब सेफ आप्शन की बात करे और दोनों ही विकेट कीपिंग करेंगे तो आपको एक्ष्टा पोइंट भी दिलवास है। लेकिन ग्रैंड लीग की टेम बनाओ अगर आप इंडिया की तरफ से अर्षदिप सिंह, हार्दिक, पांडिया, सिवं, मावी जैसे प्लेयर पे ज्यादा टरश दिखाओ उस केस में आप कुसल मेंडिस को ड्रोग कर सकते हो, वहीं दोस्तों अगर आप सिरलंका की तरफ से कासून रंजीता, मेश ठिक्षान और दिलसान मदुस्तनाका पे ज़्यादा टरश दिखाओ तो आप इशान किशन को ड्रोग कर सकते हो, यह पारपले के बोलर इनके सामने बोलिंग क पहले मैच में 7, दूसरे मेच मीखियावन, रिक्तुराज गाईकवार को अभी तक मोका नहीं मिला, लेकिन मोका मिलेगा तो यह उपनिंग करने आ सकते है, उसके बाद शुभमन गिल ओपनिंग करने आते हैं, पहले मैच में 7, दूसरे मैच में 5 रं, राहूल त्रिपाट ह है यह प्लेर चार नंबरे बैटिंग करने आता है लास्ट वाला मैच खेला ता मात्र पांच रण मिना है ते दिप्पा कुर्डा पांच या चैनल बैटिंग करने आ सकते हैं पहले मैच में में अरफ टारीस दूसरे मेच में नो रन वहीं दोस्तों माले पास सिललंका की तरफ से पाथूम निशांका ओपनिंग करते हैं लास्ट में त्यातिस उससे पहले एक रन बानुका राजबक्षे लास्ट मैच के अंदर तीन नमबरे बेटिंग करना आ थे दो रन मिना थे उसस पहले वाले मैच में 10 रन दास divisionsन ओर्भारेंस क्या रेंडब से अगर हम बात करें तो फिस्ट चोक्कर सूर्य कुमार्यादव फ्रोम इंडिया सेकी स्टोध्ड प्रोम स्रिलंका फिक्स भर्ड आप यहाँ पर आप बानुका राजपक्षे और चरित असलंका में इसकी एक के साथ जा सकते हो अगर आप ग्रेंड लीक के टीम बनाओ तो आप एक सेरियो यह मान सकते हो मान लीजिए इंडिया की टीम पहले बोलिंग करती है और इंडिया की तरफ से आप अरसदीप सिंग, सिवम, मावी या उम्रान मलिक में इसकी को कैप्टन वाइस कैप्टन बना के चल रहे हो यानि यह पिर आउट्स्टेंडिंग परफॉमेंस देने वाले आपके कोड़े उस केस में आप सिरिलंका के टोप ओडर के बैट्समेन को ड्रोप करके दासून सनाका को मोका दे सकते हो बानुका र यहां पर सिरिलंका की बोलर अच्छा परफॉमेंस दे और इंडिया का टोप ओडर कोलैक्स हो जाए उस केस में आपके लिए राहूल त्रिपाठी डिफेंशल प्लेर रह सकता है उस केस के अंदर आपके यहां पर इंडिया की तरफ से अक्सर पटेल या दिपकुड़ा भी दूसरे मैच में 12 रं 0 विकेट उसके बाद अक्सर पटेल ऎ लेफटा मोत रोंकस बोलिंग करते है पहले मैच में 13 रं 0 विकेट दूसरे मेच में 65 रं 2 विकेट वोसिंग्टन सुंदर को अभी तक मचिना नहीं मिला है लेकिन वोसिंग्टन सुंदर ने इस ग्राउंड पे एक मैच खेला हुआ जिसके अंदर एक विगेट भी निकाला हुआ है वहीं दोस्त मारपा सिलना काई तरब से विनेंज दोसरंगा राइटाम लेक ब्रेक बोलिंग करते हैं पहले मैच में 21 रन एक विगेट दूसरे मैच में 0 रन एक विगेट दूसरे में जीरो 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 रन एक स्मोल लीक के अंदर ही तीनों प्लेयर इंपोर्टन है अगर आप चोथा उप्सन चूज करना चाहो ताप चमीका कॉनरतनी या दनेंजर डीसिलवा में इसकी एक को मोका दे सकते हो ओ सकता है यहां पे चमीका कॉनरतनी कमाल कर दे हो सकता है अगर स्पिन को फिवर मिल तो दने क्रिकेट खेला होगा इस ग्राउंड की उपर तो यह फ्लेर थोड़ा क्रूशल रह सकता है अब दोस्तों बात कर लेते हैं बोलिंग के बारे में बोलिंग में दोस्तों आप पास इंगे की तरप से उम्रान मलिक राइटाम फास्पुजीं बोलिंग करते हैं पहले मैच में दो विगेट दूसरे मैच में तीन विगेट यूजी चेहल राइटाम लेक ब्रेक बोलिंग करते हैं लास्ट मेच में एक विगेट लिया तो उससे पहले वाले मैच में विगेट नहीं मिला था लेकिन इस ग्राउंड की उपर लास्ट के जो दो मैच खेले उन दो नो मैच में 2-2 विगट निकाले है अरसल पटेल राइटाम फास्ट भнजिम बॉलिग करते है पहले मैच में 2 विगट बीधि दुसरे मैंच नहीं कहले सिवम मावी 2 ही 14 विगट दूसरे मैच भीकット दुसरे भीकisन मिला था दिल्चान मदूसना का लेफ्ट आम फास्ट में बोलिंग करते हैं पहले मैच में एक विगेट दूसरे मैच में दो विगेट लाहिरु कुमारा आइटाम फास्ट बोलिंग करते हैं भी तक मोगा नहीं मिला है पर मोध मदूसन को भी तक मोगा नहीं मिला है कासुन जित्ता राइटम फास्ट में बोलिंग करते हैं लास्ट मेंच में दो विकेट और नुवान तुसारों को अभी तक मोका नहीं मिला है अब सेफ ऑप्षन के गरम बात करें फर्स्ट चोईश इंडिया की तरब से आपके लिए फोर्शोर है उम्रान मलिक सेकंड सिर्लंका की तरब से दिल्सान मदुसना का अगर आप दूसरा बोलर स्रिलंका का चूज करना चाहो तो आप मेश थिक्सना और कासुन जित्ता में इसकी एक को मोका दे सकते हो अब दोस्तों अगर आप ग्रेंड लिग की टीम बनाओ तो आप एक टीम ऐसे बना सकते हो अगर सिर्लंका के भी मेश थिक्सना दिलसान मदुसना का और कासुन जित्ता इन तीनों बोलर को अपने टीम में ले सकते हो हो सकता है इंडिया कोलैक्ट हो जाए और स्रिलंका एजली जीच जाए बाकि मेरे को परसनल लग रहा कि यह मैच इंडिया असानी चे जीच जाएगी इसके अंदर में विगड़ की पर मेलिया है इशान किशन को बैटिंग मेलिया सुरिया कुमार यादो भानुका राजपक्षा और दासुन सनाका को ओर लाउंडर मेलिया अकसर पटेल हार्दिक पांडया विनिन्ति असरंका और चमिका को और बोलिंग मेलिया यूजी चहल अर्षदीप सिंग और उमरान मली को अब देखो दोस्तों आपने में क्या लोजिक लगाया कि इंडिया के बोलर कमाल करेंगी और स्रिलंका के टोप ओडर के बैट्समेन कुसल मेंडिस और पातुम निशांका जल्दी आउट हो जाएंगी रोज सकता तीन नंबर पे धनेज सुर्य कुमार याद हो दोनों ही मैच जितवा ले जाएंगे हाला कि यहाँ पर एक चेंज ओर कर सकते हो यहाँ शुबंगिल को मोका दे सकते हो हो सकता है इंडिया का एक यह या दो एक ही विकेट फोल हो शुबंगिल भी 25-35 बना दे तो चेंज भी आप कर सकते हो इस टाइ पर्मों टीमर थुरे हिस्की टीम है ग्रेंड लिक के अंदर अगर आपको सेफ जाना हो तो आप भानुका राज बख्षे जिगत चरीत असलांका को मोका दे सकते हो चमीका कॉरोटातनी के जाग कुसल मेंडिस को मोका दे सकते हो यहां पर आप सिरलंका का एक आदा बोलर चू लाते हो तो आपको मिलेगे ब्रेंड न्यू मेंद्रा था रहा है जब फर्स प्राइज और आप अभी डिस्क्रिप्शन के लिंक से माई लें सर्क्लाइब डाउनलोड करते हो तो आपको मिलेगा 20 परसेंट एक्स्टा कैस्ट उन्यों फर्स डिपोजित जल्दी कीजिए अभुले धन्यवाद इस गेम इस फिनाशली रिस्की और हैविट फर्मी प्लीज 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 प्लीज